हम बात ये कर रहे हैं कि आज हम लोग तीसरे स्कंद के चौथे अध्याय को पढ़ रहे हैं और उसको पढ़ने से पहले मैं इस ग्यारहवें स्कंद के तीसवें अध्याय के कुछ श्लोकों को बता रहा हूँ, जिसके द्वारा ये मालूम चले कि यदुवंश के लोगों ने क्या किया था वहाँ पहुंचकर, कहाँ पहुंचकर, प्रभास क्षेत्र में, और कैसे उनके बीच में युद्ध हुआ और कैसे झगड़ा हुआ और कैसे उनका नाश हो गया। अब हम लोग श्लोक क्रमांक एक के अनुवाद से शुरू कर रहे हैं। समझ में आ गया? दिख रहा है? राजा परीक्षित ने कहा, जब महान भक्त उद्धव जंगल चले गए तो समस्त जीवों के रक्षक भगवान ने द्वारका नगरी में क्या किया? इस प्रश्न का उत्तर हमारे लिए क्या है ये भी आप देख लेंगे। उद्धव जी को वह बद्रिकाश्रम भेज दिए थे। ब्राह्मणों के शाप से अपने ही वंश के नष्ट हो जाने के बाद यदुओं में श्रेष्ठ भगवान ने किस तरह अपना शरीर छोड़ा जो सारे नेत्रों की परम प्रिय वस्तु था। एक बार उनके दिव्य रूप पर अपनी आंखें गड़ा देने पर स्त्रियां उन्हें हटा पाने में असमर्थ होती थीं, और यदि वह रूप एक बार मुनियों के कानों में प्रवेश कर जाता और उनके हृदयों में गड़ जाता तो वह हटाई नहीं हटता था। अब ये सब क्यों बोल रहे हैं कि वो मान लो शुकदेव गोस्वामी पूछें कि क्यों सुनना चाहते हैं, तो वह उसका वर्णन कर रहे हैं कि रूप कितना सुंदर था। ख्याति पाने के विषय में क्या कहा जाए, जिन महान कवियों ने भगवान के रूप के सौंदर्य का वर्णन किया उनके शब्द दिव्य मोहक आकर्षण में फंसकर रह गए और उस रूप को अर्जुन के रथ पर देखकर कुरुक्षेत्र की युद्ध भूमि के सारे योद्धाओं ने भगवान जैसे आध्यात्मिक शरीर प्राप्त कर मोक्ष लाभ उठाया। ये सब भगवान के दिव्य रूप का वर्णन है। शुकदेव गोस्वामी ने कहा, आकाश, पृथ्वी तथा बाह्य अवकाश में अनेक उत्पात चिन्ह देखकर भगवान कृष्ण ने सुधर्मा नामक सभा भवन में एकत्र यदुओं से इस प्रकार कहा। तो अब देखिए, हमने इस तीसरे अध्याय के अंत में सुना था, तीसरे स्कंद के तीसरे अध्याय के अंत में सुना था कि देव मोहिता, भगवान की ही इच्छा से वहां पे अपशकुन दिखाई पड़े और भगवान ही अब उनको मोहित करते हुए कहते हैं कि देखो अपशकुन दिख रहे हैं, हमें कुछ करना चाहिए। भगवान ने कहा, अरे यदुवंश के नायकों, जरा इन सारे भयावह भयावने अपशकुनों पर ध्यान दो जो द्वारका के मृत में मृत्यु के झंडों की तरह प्रकट हुए हैं। अब हमें यहाँ पर क्षण भर भी रुकना नहीं चाहिए। हमें एक मतलब भगवान भी सबको साथ में लेके जाएंगे। ओके, नेक्स्ट। स्त्रियों, बालकों तथा बूढ़े लोगों को यह नगर छोड़कर शंखोद्धार जाना चाहिए। हम सभी प्रभास क्षेत्र चलेंगे जहां सरस्वती नदी पश्चिम वाहिनी है। भगवान कृष्ण बलराम भी साथ में गए हैं, पहले समझ लीजिएगा। वहां हम शुद्धि के लिए स्नान करें, उपवास रखें और मनों को ध्यान में स्थिर करें। तत्पश्चात देवताओं की मूर्तियों को स्नान कराकर हम उनका पूजन करें, चंदन का लेप करें और उन्हें विविध भेंटें अर्पित करें। यहाँ भगवान नहीं कह रहे कि सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज, नहीं कह रहे हैं, जबकि भगवान साथ में ही है।
तो ये देख रहे हैं, मोह उत्पन्न कर रहे हैं कि देव खुद भगवान साथ में हैं और देवताओं की पूजा करके हम कुछ अनर्थ नष्ट करेंगे। <laughs> वो भी उनके पार्षद, तो सब भगवान की तरह आयोजित था। एकदम क्लियर हो जाएगा कि क्या हुआ। अत्यंत भाग्यशाली ब्राह्मणों की सहायता से स्वस्ति वाचन कराने के बाद हम उन ब्राह्मणों को गौवें, भूमि, सोना, वस्त्र, हाथी, घोड़े, रथ तथा घर भेंट करें करके उनकी पूजा करें। अगर आपको ध्यान हो तो ये एग्जैक्ट वस्तुएं थी जो भी तीसरे स्कंद में हमने पढ़ा था, तीसरे अध्याय में, कि ये सारी वस्तुएं ब्राह्मणों को दी गई थी। ठीक है, तो ये भगवान की आज्ञा के अनुसार ही था। अपने आसन्न संकट का सामना करने के लिए निस्संदेह ये उपयुक्त विधि है और इससे निश्चित ही सर्वोच्च सौभाग्य प्राप्त होगा। देवताओं, ब्राह्मणों तथा गौओं की ऐसी पूजा सारे जीवों को सर्वोच्च जन्म दिलाने वाली हो सकती है। मधु के शत्रु भगवान कृष्ण से यह शब्द सुनकर यदुवंश के गुरुजनों ने अपनी सहमति तथास्तु कहकर व्यक्त कर दी। नावों से समुद्र को पार करने के बाद वे रथों से प्रभास की ओर बढ़े। यह भी मैंने समझाया था आपको, रथ है विमोहित। तो पहले रथ, पहले वह नाव से क्रॉस किए समुद्र को, फिर रथ पे चढ़े और फिर प्रभास क्षेत्र में गए। वहां पर यादवों ने अत्यंत भक्ति के साथ अपने स्वामी भगवान कृष्ण के आदेशानुसार धार्मिक अनुष्ठान संपन्न किए। उन्होंने अन्य विविध शुभ अनुष्ठान भी संपन्न किए। तब दैव द्वारा बुद्धि भ्रष्ट किए गए वे सब खुले मन से मधुर मैरेय पेय के पीने में लग गए, जो मन को पूरी तरह मदोन्मत्त कर देता है। यहाँ पे एक देखिए शब्द तात्पर्य में लिखा है, दिष्ट शब्द भगवान की इच्छा का सूचक है। मतलब भगवान की इच्छा से भगवान ने आज्ञा कि हाँ पी लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ब्राह्मणों भी ब्राह्मणों ने भी अनुमोदन किया, तो भगवान चाहिए ना कि पिए और मदोन्मत्त हों और ये मरे एक दूसरे को मार मार के। ये भगवान की इच्छा से हुआ था। और एक और बात यहाँ पे देख रहे हैं, मधु, मधु शब्द यहाँ पे भी आ रहा है और उद्धव जी भी बोले थे माध्वामद ताम्र विलोचना नाम। वह वह शराब जो है वो बदबूदार नहीं थी, वह एक ऐसी चीज़ थी जो बहुत स्वादिष्ट लगे, तो उसे खूब पी रहे थे, बार बार पी रहे थे, ये कहने का अर्थ है। यदुवंश के वीरगण अत्यधिक पान के कारण उन्मत्त हो उठे और उद्धत हो गए। जब वे भगवान कृष्ण की निजी शक्ति से इस तरह मोहित थे तो उनके बीच भयानक झगड़ा उठ खड़ा हुआ। यही प्रमाण है कि जो कभी आपस में झगड़ते नहीं थे उनके बीच में झगड़ा हो गया। ये भगवान की माया शक्ति के द्वारा हुआ। क्रुद्ध होकर उन्होंने अपने अपने धनुष बाण, तलवारें, भालें, गदाएं, बर्छे, तोमर ले लिए और समुद्र के किनारे एक दूसरे पर आक्रमण करने लगे। क्लियर? तो पहले युद्ध कैसे हो रहा है? उनके अस्त्र शस्त्रों से हो रहा है। नेक्स्ट।
हाथियों पर तथा फहराती ध्वजाओं वाले रथों पर तथा गधों, ऊंटों, बैलों, भैंसों, खच्चरों एवं मनुष्यों पर भी सवार होकर अत्यंत क्रुद्ध योद्धागण एक दूसरे के पास आए और उन्होंने एक दूसरे पर बाणों से वेगपूर्वक उसी तरह आक्रमण किया जिस तरह जंगल में हाथी अपने दांतों से एक दूसरे पर आक्रमण करते हैं। आपसी शत्रुता भड़कने से प्रद्युम्न सांब से, प्रद्युम्न किसके बेटे हैं? भगवान कृष्ण के। और सांब किसके बेटे हैं? भगवान कृष्ण के। भाई भाई में झगड़ा हो रहा है। प्रद्युम्न सांब से घनघोर लड़ाई करने लगा। अक्रूर कुंती भोज से, अक्रूर भी यही शरीर छोड़े लेकिन उनका देवता वाला अंश। अनिरुद्ध सात्यकी से, अनिरुद्ध भगवान के पौत्र हैं और सात्यकी भगवान के अंगरक्षक हैं। सुभद्र संग्रामजित से, सुमित्र सुरथ से तथा दोनों गद एक दूसरे से लड़ने लगे। गद भगवान के भाई थे। अन्य लोग भी यथा निषठ, उन्मुख, सहस्त्रजित, शतजित तथा भानु एक दूसरे से गुथ गए और उन्होंने नशे से अंधे हुए एवं भगवान मुकुंद द्वारा पूर्णतया विमोहित हुए एक दूसरे को मार डाला। विविध यदुवंशियों, दाशारहों, वृष्णियों तथा अंधकों, भोजों, सात्वतों, मधुओं तथा अर्बुदों, माथुरों, शूरसेनों, विसर्जनों, कुकुरों तथा कुंतियों ने अपने अपने सहज सॉरी अपनी अपनी सहज मित्रता त्याग कर एक दूसरे को मार काट डाला। सहज मतलब जो जन्म से ही उत्पन्न हुई थी वह भूल गए और मार डाला एक दूसरे को। इस तरह मोहग्रस्त मोहग्रस्त हुए पुत्र अपने पिताओं से, भाई भाइयों से, भांजे अपने मामाओं से, भतीजे अपने चाचों से और नाती अपने पितामहों से लड़ने लगे। मित्र अपने मित्रों से तथा शुभचिंतक अपने शुभचिंतकों से भिड़ गए। इस तरह घनिष्ठ मित्रों तथा संबंधियों ने एक दूसरे को मार डाला। बहुत ईजी है, सब लोग फॉलो कर पा रहे हैं। जब उनके, अब देखिए, जब उनके सारे धनुष टूट गए और उनके बाण तथा अन्य प्रक्षेपास्त्र प्रक्षेपास्त्र समाप्त हो गए तो उन्होंने अपने खाली हाथों में बेंत के लंबे लंबे डंठल ले लिए और यही बेंत जो थे, जो समुद्र के किनारे उगे थे, उसमें वह लोहे के जो पार्टिकल्स थे वो आकर के सट गए थे। ये बात थी। अब देखिए क्या होता। अब ये बहुत जादू हो रहा है। देखिए, जो ही उन लोगों ने इन बेंत के डंठलों को अपनी मुट्ठियों में धारण किया, वे वज्र की तरह कठोर लोहे के डंडों में बदल गए। अब आप ये बताइए कि घास आप उठा रहे हैं और वो लोहे में परिवर्तित हो जाएगी तो आप ध्यान नहीं देंगे ये क्या हुआ, ये भगवान की इच्छा से हुआ। लेकिन अब यह तो मद में मत है, वह तो शराब के नशे में धुत हैं, उन्हें क्या मालूम चल रहा है कि वो क्या कर रहे हैं, क्या उठा रहे हैं। योद्धा इन हथियारों से एक दूसरे पर बारंबार आक्रमण करने लगे और अब कृष्ण, और जब कृष्ण ने उन्हें रोकने का प्रयास किया तो उन्होंने उन पर भी आक्रमण कर दिया। तो अब आप देखिए दो बातें हुई। कोई बाह्य व्यक्ति का देखो कृष्ण खुद ही नहीं बचा पाए, लेकिन भगवान नाटक कर रहे हैं। भगवान नाटक इसलिए कर रहे हैं कि भगवान बाहर, अरे रुको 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 रुको, क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, ऐसा करके कर रहे हैं, लेकिन वह किसी को रोकने नहीं दे रहे हैं, रोकने नहीं दे रहे अंदर से। पहले सुन चुके हैं मई युद्ध, ये भगवान के संकल्प से उत्पन्न हो रहा है। ताकि क्यों ये क्यों कर रहे हैं भगवान? अब यह लोग भगवान से ही आक्रमण, भगवान पर ही आक्रमण करेंगे तो भगवान कृष्ण बलराम क्रुद्ध होकर बहाना ढूंढ, बाह्य रूप से क्रुद्ध होकर के बहाना ढूंढेंगे कि खुद ही इनको मार दें। भाई आपस में लड़ रहे हैं तो कुछ लोग तो बच ही जाएंगे ना, तो वह भी ना बचने पाए। भगवान कहेंगे हम तो सेल्फ डिफेंस में किए, <laughs> आप क्या कर सकते हैं? तो क्षत्रिय का नियम ही है कि अगर परिवार वाला भी युद्ध में ललकारे या आक्रमण करे तो युद्ध करता है, इसमें हमारा क्या दोष है? कि भीष्म पितामह अपने गुरु जी से नहीं लड़ाई की है? कि अर्जुन से युद्ध, अर्जुन ने युद्ध नहीं किया? तो कोई जबर कहे कि भगवान ऐसे जबरदस्ती मार दिए होते तो कैसे मार सकते थे, लेकिन इन लोगों ने भगवान पे आक्रमण किया। बहुत इंटरेस्टिंग बात है, बात है। हे राजा, उन सबों ने विमोहित अवस्था में बलराम को भी अपना शत्रु समझ लिया। वे हाथों में हथियार लिए उन्हें मार डालने के इरादे से उनकी ओर दौड़े होना चाहिए, दौड़े। हे कुरुपुत्र, जब कृष्ण तथा बलराम अत्यधिक कुपित हो उठे, बेंत के डंटलों को उठाते हुए वे युद्ध भूमि के भीतर इधर उधर घूमने लगे और उन मुदगरों से उन्हें मारने लगे। किन मुदगरों से? बेंत के डंटन, डंटलों से। भगवान चक्र नहीं चला रहे हैं, क्योंकि क्या क्या शाप था? चक्र से यदुवंश का नाश नहीं होना है, चक्र तो असुरों के लिए है। चक्र कैसे मारेगा भगवान के पार्षदों को? उस बेंत से, या कह सकते हैं उस लोहे के टुकड़े से नाश होना था, इसलिए भगवान ऐसा करवा रहे हैं। क्लियर सबको समझ में आ रहा है? ब्राह्मणों के शाप से पराजित तथा भगवान कृष्ण की माया से विमोहित वे योद्धा भीषण क्रोध से अब निज संहार को प्राप्त हुए, जिस तरह बांस के कुंज में लगी आग सारे जंगल को नष्ट कर देती है। जब उनके कुल के सारे सदस्य इस प्रकार विनष्ट हो गए तो कृष्ण ने अपने आप सोचा कि चलो धरती का बोझ तो हटा, ठीक है। तब बलराम जी समुद्र के तट पर बैठ गए और उन्होंने भगवान के ध्यान में अपने को स्थिर कर लिया। अपने को अपने ही में लीन करके उन्होंने ये मर्त्य संसार छोड़ दिया। बलराम के प्रस्थान को देखकर देव के पुत्र भगवान कृष्ण पास के पीपल के वृक्ष के नीचे पृथ्वी पर चुपचाप बैठ गए। उसके आगे भगवान का कैसे तिरोभाव होता है वो जरा उनको बाण मारता है, जो कुछ भी है वो सब आगे बातें आएंगी, तो वो आप पढ़ लेना। लेकिन हमने इस बात को यहाँ तक समझा दिया। सो will stop here. तो वहाँ पे जा कर के यदुवंशियों ने ब्राह्मणों को पृथ्वी पर सर झुका करके प्रणाम किया और अब क्या किया वह बोलते हैं, और अब ये समझना बहुत आसान हो जाएगा, मेरे पीछे बोलिए। उद्धव उवाच
उद्धव उवाच।
अथ ते तदनुज्ञाता भुक्त्वा पीत्वा च वारुणीं
अथ ते तदनुज्ञाता भुक्त्वा पीत्वा च वारुणीं।
तया विभ्रंशित ज्ञाना दुरुक्तैर्मर्म मर्मपस्पृशः।
तया विभ्रंशितज्ञाना दुरुक्तैर्मर्मपस्पृशः।
उद्धव उवाच।
उद्धव उवाच।
अथ ते तदनुज्ञाता भुक्त्वा पीत्वा च वारुणीं।
अथ ते तदनुज्ञाता भुक्त्वा पीत्वा च वारुणीं।
तया विभ्र तया विभ्रंश तया विभ्रंशितज्ञाना दुरुक्तैर्मर्मपस्पृशः।
तया विभ्रंशितज्ञाना दुरुक्तैर्मर्मपस्पृशः।
बोलिए।
उद्धव उवाच।
उद्धव उवाच।
अथ ते तदनुज्ञाता भुक्त्वा पीत्वा च वारुणीं।
अथ ते तदनुज्ञाता भुक्त्वा पीत्वा च वारुणीं।
तया विभ्रंशितज्ञाना दुरुक्तैर्मर्मपस्पृशः।
तया विभ्रंशितज्ञाना दुरुक्तैर्मर्मस्पृशः। तत्पश्चात उन सबों ने, वृष्णि तथा भोजवंशियों ने, और अभी आपने जैसे सुना बहुत सारे लोगों ने ब्राह्मणों की अनुपति, अनुमति से प्रसाद का उच्चिष्ट खाया और चावल की बनी मदिरा भी पी। पीने से वे सभी संज्ञा शून्य हो गए और ज्ञान से रहित होकर एक दूसरे को वो मर्म भेदी कर्कश वचन कहने लगे। चल नहीं है यहाँ पे, ओ, ग्लास नहीं है, ओके ठीक है। उद्धव जी ने कहा, उद्धव उवाच अर्थात उद्धव जी ने कहा, अथ उसके पश्चात, किसके पश्चात? सबने ब्राह्मणों को दान दिया और उनको प्रणाम किया, उनको भगवान का प्रसाद अर्पण किया। बहु उरुरसम, बहुत प्रकार के स्वादिष्ट अन्न और बहुत स्वादिष्ट अन्न दिए, बहुत प्रकार की और बहुत स्वादिष्ट भोजन उनको अर्पण किया जो भगवान को पहले अर्पित था। ये सब करने के बाद गाय आदि उनको दान में दिया, सोना दान दिया और उसके बाद उनको प्रणाम किया। यही सुना था। उसके बाद अतः उसके पश्चात ते वे यादवगण तत् अनुज्ञाता, तो तत् का मतलब उनके द्वारा, तो उनके द्वारा का दो अर्थ हैं, उन ब्राह्मणों के द्वारा अथवा श्री कृष्ण के द्वारा। अनुज्ञाता अनुमति दिए जाकर, समझ में आ रहा है बात? ब्राह्मणों ने अनुमति दी कि अब आप मदिरा पी सकते हैं, क्योंकि क्षत्रियों को ऐसा अलाउ होता है, ब्राह्मणों को नहीं। लेकिन क्षत्रियों को कुछ समय में किसी विशेष काल में ऐसा छूट है। और भगवान श्री कृष्ण ने क्यों अनुमति दी? वही, वो तो यही चाहते थे उन्हीं की सारी सेटिंग अगर कहा जाए, वो चाहते ही थे, क्योंकि बिना मद हुए, बिना मद को प्राप्त हुए यह लोग कभी आपस में झगड़ा नहीं करने वाले थे, कभी आपस में झगड़ा किए ही नहीं थे। 125 माइनस ग्यारह साल तो जोड़ लीजिएगा, उसमें जब जो पैदा हुआ हो, भाई सब लोग एक टाइम पे पैदा नहीं हुए, लेकिन फिर भी कभी झगड़ा नहीं किए। ये आप लोग को आश्चर्य नहीं लग रहा? सोलह कैलकुलेट कीजिए, सोलह हज़ार एक सौ आठ तो रानियाँ, फिर उनके दस पुत्र और उनके भी दस दस पुत्र, तो कितना करोड़, पता नहीं कितने अरब, बहुत सारे लोग थे वहाँ पे, और कभी आपस में झगड़ा नहीं किए। भाई झगड़ा आदमी तब करता है जब अपने को केंद्र में रखना चाहे, जब वह कृष्ण को केंद्र में रखना चाहेगा तो झगड़ा क्यों होगा? हो ही नहीं सकता। <laughs> Is it not? भाई जो व्यक्ति भगवान को यज्ञ का भोक्ता मानता है, महेश्वर मानता है इत्यादि, तो वह है तो स्वयं संतुष्ट रहेगा, शांत रहेगा। तो जो आदमी खुद ही शांत है, सामने वाला भी शांत है, तो झगड़ा कैसे करेंगे? जाओ, क्या ताली तो एक हाथ से नहीं बजती है। तो this was an impossible task, ये असंभव बात थी, उनके बीच में युद्ध होना संभव ही नहीं था। तो भगवान ने जानबूझकर अनुज्ञा दी, अनुज्ञा मतलब आज्ञा, सैंक्शन, ठीक है आप कर सकते हैं। तो अनुमति दी जाकर भुक्त्वा भोजन करके, भोजन किए और वारुणीम च पीत्वा तथा मदिरा का पान करके, तया उससे, उससे मतलब उस मदिरा से विभ्रंशितः ज्ञाना, ज्ञान उनका भ्रंश हो गया था, डिस्टर्ब हो गया था, ज्ञान से विहीन हो गए, किससे क्या बात करनी चाहिए वह ये भूल गए थे। जगत में आपने कई बार देखा होगा कि व्यक्ति शराब पी करके वो गलत ही बोलता है। हमें तो अनुभव है, <laughs> हमने देखा है कि लोग क्या बोलते थे और अगले दिन सुबह उनको याद भी नहीं रहता था, कहते हैं अच्छा मैं ये बोला। तो इसलिए विभ्रंशित होकर के उनको यही नहीं पता चल रहा है वो किससे बात कर रहे हैं। तो कह रहे हैं दूरक्त ही मर्म पस्पृशः, दुर्वचनों के द्वारा जो शब्द बहुत सुनने में कठिन लगे, कठिन से मतलब कठोर लगे, तो ऐसे मर्म भेदी एक दूसरे को हृदय को कष्ट देने लगे, ऐसे कष्ट देने वाले, हृदय को कष्ट देने वाले शब्दों को वो कहने लगे। और देखिए वो हम सब ब्राह्मण नहीं इकट्ठे हुए हैं कि कुछ शब्द सुने और सहन कर जाएं, समझ रहे ना बात। जैसे यही भगवान श्री कृष्ण को पौंड्रक नाम का एक व्यक्ति बोलता है कि मैं असली भगवान हूँ, तुम मेरा रूप धर के बैठे हो, कोई बात नहीं, मैंने तुमको क्षमा कर दिया, अब तुम मेरी शरण में आ जाओ। <laughs> भगवान अच्छा आपकी शरण में आ जाए, मैं शरण में नहीं आऊँगा, मेरा चक्र आपकी शरण में आएगा। <laughs> कहने का मतलब है कि चक्र तुम्हें काट देगा। भगवान उसको कुत्ता भी बोले और पता नहीं क्या क्या बोले, खूब भगवान गाली दी उसको। तो उनका दूत जो भगवान जिस तरह से गाली दिए वो जा करके अपने राजा को सुनाए भी हो, और उसने बड़े धैर्यपूर्वक सुना भी वो कि क्या बोल रहे हैं कृष्ण। तो क्षत्रिय लोगों का स्वभाव नहीं सहन करना, उनको बोला ही नहीं जाता। उनको बोला जाता है कि युद्धे च अपलायनम, मर जाएंगे लेकिन युद्ध से लौटेंगे नहीं। ये नहीं कि पिट करके आ गए, पिट के नहीं, मर जाएंगे चलेगा, लेकिन पिट करके वापस लौटने का कोई संकल्प बनता ही नहीं क्षत्रियों का। Not an option, not an option. तो ऐसे लोग जब आपस में दुर्वचन बोलेंगे तो झगड़ा तो होगा ही। इससे एक बहुत बड़ी बात सूचित हो रही है कि झगड़ा वाणी से जरूर शुरू होता है। क्या कभी आप लोगों का ऐसा झगड़ा हुआ जिसमें वाणी का उपयोग ना हुआ हो? <laughs> बिना झगड़ा किए, बिना आवाज निकाले आदमी मार ही नहीं सकता दूसरे को। ये बात बहुत हल्की लग रही है, लेकिन आप ट्राई करना, जब क्रोध आए तो चुप हो जाना बहुत डिफिकल्ट होता है। Do you agree? कौन कौन हमसे सहमत नहीं है इस बात पे? गुस्सा आए और तब ना बोले। अच्छा, आज तक कभी हुआ ऐसा कोई गुस्सा आया हो आपको, आप चुप रह गए हो? ये हो सकता हो कि कुछ देर गुस्सा होने के बाद चुप हो गए हो, लेकिन गुस्सा आता है और तब चुप रह जाए, बहुत टफ होता है, बहुत टफ होता है। सच अ वेरी स्ट्रांग, बहुत स्ट्रांग वेग होता है। तो यहाँ उन्होंने सबको, जब आदमी शराब से मोहित है तो क्या वो सहन करेगा, क्या वो सोचेगा? दूसरे बोला और अब उसके बाद झगड़ा शुरू हो गया। श्लोक देखिएगा। उद्धव वाचा, उद्धव जी ने कहा, अथ उसके बाद ते अनुज्ञाता, वे यादव गण, तत् प्लस अनुज्ञाता, भगवान की आज्ञा या ब्राह्मणों की आज्ञा पाकर भुक्त्वा भोजन करके, पीत्वा च वारुणी और वारुणी को पी करके, तया उस वार, उस वरुणी के द्वारा, वारुणी के द्वारा, उस मधुरा के द्वारा विभ्रंशित ज्ञान, उनका ज्ञान विशेष रूप से भ्रंश हो गया था, डिस्टर्ब हो गया, नष्ट हो गया था। इसलिए दुरुक्तैर मर्म पस्पृशा, दुरुक्ति कठोर शब्दों से मर्म स्पर्शी शब्दों को उन्हें कहा। देखिए, मर्म का स्पर्श दोनों तरह से हो सकता है। मीठे शब्दों से आप बोलेंगे तब भी लोगों का हृदय जीत लिया जाता है। जैसे मान लीजिए आप बहुत थके हुए हैं तो कहे अरे आप तो बड़े थके हुए लग रहे हैं, क्या कुछ जल ला के दूं? ये शब्द ही इस प्रकार से कितना अच्छा लगता है, आधी थकान तो यहीं उतर जाती है, है कि नहीं? पति लोगों का अनुभव हुआ कि लौट कर अगर बाहर से आते थके हारे आते हैं, पत्नी कुछ जल पूछती है, मीठे शब्द बोलती है तो उसको बहुत अच्छा लगता है। इसीलिए तो लोग गृहस्थी स्वीकार करते हैं। अब वो अलग बात है कि लड़कियां भी, मतलब स्त्री भी अब नौकरी पे चली जाए तो वह भी थकी आए और पति भी थका हुआ है तो <laughs> फिर तो थका, फिर तो गृहस्थ आश्रम भी थका हुआ है, क्या कर सकते हैं। लेकिन बहुत खराब लगता है। मैं कहाँ चला गया, हम खाली एक बात कर रहे थे कि हम हम हाँ ये बात कर रहे थे कि भाई मर्म को स्पर्श करने वाली बातें केवल कठोर हों ऐसा नहीं है, मीठी बातें भी हृदय को स्पर्श करती है कि नहीं, मीठे वचन। लेकिन यहाँ पे दुरुक्त बोले गए, खराब बोले गए।
हम खाली एक्स्ट्रा बोल रहे हैं, एक्सेस में बोल रहे हैं। कभी कभी जो खराब स्त्री होती होती ऐ क्या कमा के लाया, <laughs> इतना ही कमा के लाया, <laughs> ऐसे करके भी है, मतलब एटलीस्ट ऐसे समा लोग डिवोटी नहीं होती होंगी, लेकिन ऐसे नॉन डिवोटी कभी कभी हो सकती हैं। मस्त, मैं एक बार यहाँ पे हेड शेव कराने गया था, मतलब <laughs> on the road at head shave, तो एक माता जी हैं, वो मतलब ना गाली बक रही थी अपने पति को, सामने बैठे, उन्होंने हमें लग रहा जैसे कोई शत्रु हो। बाद में मार चले तो पति पत्नी <laughs> जबरदस्ती, हम भागवत में सब गाली का <laughs> वर्णन नहीं कर सकते, इतनी गंदी गाली बक रहे थे। हम लोग को सुनने में खराब लग रहा था, उनको बाल कटाओ भागो यहाँ से, मतलब इतना टू पेनफुल। तो एक व्यक्ति बोल रहा था इन लोगों का आपस में कर्म है पहले का, इनको भोगना है। But it is like this, sometimes it can be very painful. Actually sometimes नहीं, हमेशा शब्द कठोर होते हैं ना, तो वो हृदय में प्रवेश करते ही हैं और बहुत दुख देते हैं और लोगों को तीस तीस चालीस चालीस साल के बाद भी याद रखते हैं। बहुत अच्छी उक्ति यहाँ पे हम कहना चाहेंगे, our words may be forgiven but not forgotten. हम जिन शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं, अगर किससे किसी को दुख होता है तो हमें क्षमा जरूर कर सकता है, लेकिन जरूरी नहीं कि वह भूल जाए कि हमने कहा क्या था। बहुत अद्भुत है। और अमेजिंग बात यह है कि जब हमें कोई खराब बोलता है तो हमें लगता है कि कितना खराब लग रहा है, लेकिन जब हम दूसरे को खराब बोल रहे होते हैं तो हम लोग को नहीं महसूस होता कि उसे उतना कितना दुख लग रहा होगा। नहीं, ये आपने अनुभव किया है। वाणी हमको बहुत अच्छी शिक्षा है कि यूट्यूब के व्यक्ति ने दी, मतलब हमारे चैनल पे व्यक्ति बोला है, वो शायद हमसे उम्र बहुत बड़ी होंगी, माता जी बोली dear son speech is for others. वाह, क्या स्टेटमेंट है, वाणी दूसरों के लिए है। तो ऐसा बोलना चाहिए जो भगवान के संबंध में भगवान का स्मरण कराए उस व्यक्ति को, तो बहुत अच्छी बात रहेगी। श्रीधरी अपने बांधवों के विनाश का समाचार सुनकर विदुर जी उद्धव जी के उपदेशानुसार आत्मज्ञान प्राप्त करने के लिए मैत्रेय महर्षि के पास गए। मतलब ये है इस अध्याय का सार। यहां बांधवों का विनाश सुनेंगे, समझ में आया? वह एक गहरी सांस छोड़ेंगे, अच्छा, और फिर वह मैत्रेय मुनि के पास चले जाएंगे आत्म साक्षात्कार का ज्ञान प्राप्त करने के लिए। वो रोएंगे नहीं, ठीक है, भगवान की इच्छा थी, समझ गए, भगवान की इच्छा थी तो पिछले अध्याय में उद्धव जी क्लियर कर दिए, और अब कैसे विनाश हुआ यह दिखा देंगे, और उसके बाद अब ठीक है, वो धीर व्यक्ति हैं विदुर जी, अब वो आत्मज्ञान की ओर आगे बढ़ जाएंगे।
उन ब्राह्मणों की आज्ञा प्राप्त करके उन यादव वीरों ने भोजन किया, उसके पश्चात पैष्टी मदिरा को पिया। मदिरा पीने के कारण उन लोगों का ज्ञान नष्ट हो गया और वे अपने दुर्वचनों से एक दूसरे के हृदय को कष्ट पहुंचाने लगे। सारा दर्शनी में क्या लिखा है देखते हैं। चतुर्थ अध्याय में उद्धव द्वारा अपने कुल सहित भगवान श्री कृष्ण का अप्राकट्य श्रवण करने के पश्चात विदुर जी मैत्री ऋषि के पास उनके उपदेश ग्रहण करने लगे। ये तो क्लियर है। तदनुज्ञाता अर्थात भगवान कृष्ण अथवा ब्राह्मणों से अनुमति पश्चात ही यदुओं ने भोजन किया, तत्पश्चात उस मधु के प्रभाव द्वारा वे परस्पर निंदा करने लगे। अब इसमें तदनुज्ञाता शब्द को ध्यान रखिएगा, क्योंकि इस बात को प्रभुपाद जी अपने तात्पर्य में आगे कहेंगे, सेकंड श्लोक में कहेंगे, तो वहां ध्यान रखना कि भगवान की आज्ञा से भी, तद अनुज्ञाता मतलब ब्राह्मणों की आज्ञा से या भगवान की आज्ञा से। भगवान वहां उपस्थित थे, इसीलिए मैंने आपको वह कथा भी सुनाई थी कि भगवान भी वहां उपस्थित उन्होंने कहा हाँ अब आप लोग भोजन करें, अब आप लोग चाहे तो मदिरा पी सकते हैं। ऐसे तात्पर्य, उत्सवों में जब ब्राह्मणों तथा वैष्णवों की भली भांति को वैष्णवों को भली भांति भोजन कराया जाता है तो अतिथियों द्वारा अनुमति दिए जाने पर आतिथेय भोजन का उच्छिष्ट खाता है। समझ में आया? जिसने इनवाइट किया है, होस्ट ने, उसको बाद में खाना चाहिए। ये यहाँ पे सीखने को मिल रहा है। हमें बड़ी दिक्कत होती है हमारे घर में जब लोग हम किसी को इनवाइट करते हैं तो क्लास का टाइम होता है तो हमें साथ में खाना पड़ता है। अगर वो लेट भी हो जाए, लेट मतलब साथ में भी आए तो हमारे सामने बड़ी दिक्कत है। हमने कहा इनवाइट तो आपको कर रहे हैं, लेकिन हमारे सामने एक बहुत बड़ी समस्या है कि हम दोनों लोगों को आपके साथ में प्रसाद खाना पड़ेगा, क्योंकि इसके बाद क्लास जाना होता है। ऑल्दो ये एटिकेट के अनुसार नहीं है। हाँ, अगर कोई बहुत सीनियर वैष्णव आते हैं तो फिर मतलब मित्र आते तो साथ में खा लेते हैं, लेकिन अगर कोई हमारे कोई सीनियर वक्त आते हैं तो फिर हम फिर उस दिन क्लास नहीं कर पाते, क्योंकि it's not an etiquette. मतलब आप समझ ही रहे हैं तो स्वाभाविक सी बात है, लेकिन ये तरीका होता है। अतएव वृष्णि तथा भोजवंशियों ने ब्राह्मणों से औपचारिक अनुमति ली और तब तैयार किया हुआ भोज्य पदार्थ खाया। तो इससे एक बात बड़ी स्पष्ट समझ आ रही है कि they are they know what are manners, क्या धर्म है वह बिल्कुल अच्छे से समझ रहे हैं। क्षत्रियों को कतिपय अवसरों पर मदिरा पीने की छूट है, कुछ समयों पे, कतिपय मतलब कुछ समय पे। अतएव उन सबों ने चावल से बनी हल्की मदिरा का पान किया। इसमें हम कोई शिक्षा नहीं ग्रहण कर रहे हैं। <laughs> समझ में आ गया, हम लोग कोई शिक्षा नहीं ग्रहण कर रहे हैं। We are suppose to be Brahmanas and be sober. ऐसी मदिरा पान से वे इतने संज्ञा शून्य तथा मूर्छित हो उठे कि वे पारस्परिक संबंधों को भूल गए और ऐसे कटु वचनों का प्रयोग करने लगे जो आपस में एक दूसरे के हृदय को आहत करने लगे थे। अब इससे पहले मैं आगे जाऊं, आपको मैं अद्भुत बात बता रहा हूं यहाँ पे। अच्छा, यहाँ पे प्रभुपाद क्या समझा रहे हैं, कतिपय कुछ समयों में क्षत्रियों को मदिरा पान करने की छूट है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं ना। तो ऐसा नहीं है कि यह लोग पहली बार मदिरा पान करना है। यस, आप समझ में आ गया मैं क्या कहना चाहता हूं?
क्या पहली बार ये लोग चखेंगे मदिरा को? क्यों? जो भाषा अभी आप सुन रहे, प्रभुपाद का तात्पर्य आपने सुना, तो उससे क्या सूचित हो रहा है? ये कोई पहली बार तो नहीं पी रहे हैं, लेकिन प्रभाव अद्भुत हो रहा है। और एकदम स्पष्ट लिखा है, हल्की मदिरा का पान किए हैं। जहां तक वही लोग जो पिए होंगे जानते होंगे, कुछ हल्की शराब होती है, कुछ हैवी शराब, शराब ऐसा कुछ होता होगा, अधिक नशा और कम नशा होता ही है, ऐसे, ऐसा कुछ होता है। तो हल्की शराब पीकर के व्यक्ति बहुत ज़्यादा मदोन्मत्त हो, जिसको शराब पीने का अभ्यास हो, कुछ आपको अजीब सा नहीं लग रहा? यद्यपि मुझे इस बारे में जानकारी, मैंने पिया नहीं, लेकिन मैं व्याख्या नहीं करना चाहता और कि कौन सी शराब तेज होती है, कौन सी शराब हल्की होती है। हमने भगवत गीता सुष्ठुमा मैंने सुना हुआ है, पिया पिया नहीं हूँ, लेकिन हम बात चलिए हम बता दें, बियर होती है, सुना है कि हल्की होती है। प्लीज़ ट्राई नहीं करना, हमने यह अनुमोदन नहीं कि पीना है, हम खाली बोल रहे हैं कि सुने। बियर हल्की होती है और वो रम वगैरह होती है बड़ी गहरी, वो गहरा नशा लेके आती है। लेकिन यहाँ जो बात बोली यार, इससे ऐसे सूचित हो रहा है कि बहुत हल्की दारू पिए, <laughs> हल्की मदिरा पिए, उससे हल्का नशा आना चाहिए था। लेकिन एक बात और यहाँ पे ध्वनित हो रही है, जो हम सुन रहे थे कि मधु शब्द का पहले उपयोग किया गया, बहुत ज़्यादा सुस्वादु लग रही थी, तो हो सकता है अधिक पी लिए, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि वो हल्की होती हैं, बहुत नशा नहीं कर सकती हैं। तो अब उससे इतना नशा हो जाना कि वह आपस में झगड़ा करने लग जाए, ये मदिरा की वजह से नहीं हो रहा है। इसी को प्रभुपाद अगले तात्पर्य में कहेंगे तदनुज्ञाता। पियो पियो, वो भगवत इच्छा से चल रहा था, भगवान की इच्छा से कुछ भी हो सकता है। हम जो लोग टेंथ कैंटो पढ़ते हैं वो जानते हैं कि भगवान बलराम जी तृण से, घास के तिनके से रोमहर्षण सूत को मार दिए। और यहाँ भी अब आपने पढ़ी सुनी लिया कि कैसे भगवान की इच्छा से बेत जो है वह है, हाँ वो बेत था, वो वज्र के समान हो गया। कृष्ण की इच्छा से कुछ भी हो सकता है। तो इसलिए एक लीला यहाँ पे देखनी चाहिए कि भगवान की इच्छा से वो हल्की मदरा का भारी प्रभाव हो गया, सबकी, सबको संगा शून्य कर दिया। क्या वो करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए वह उसे विचार ही नहीं कर रहे थे। ठीक है, यस। इसलिए कोई ये बड़ी बात इनके लिए शराब पीना या मदिरा पीना कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन मदिरा का ऐसा अद्भुत प्रभाव होना ये भगवान की इच्छा को सूचित करता है। ठीक है, नेक्स्ट। मदिरा पान इतना हानिकारक है कि कोई अत्यंत सुसंस्कृत परिवार भी नशे से प्रभावित हो जाता है और नशे की अवस्था में अपने आप को भूल सकता है। इसकी व्याख्या की जरूरत नहीं, तो सब लोग देख ही रहे हैं। वृष्टि तथा भोजवंशियों से इस तरह अपने आप को भूल जाने की आशा नहीं की जाती थी, शराब पीने के बाद भी, किंतु परमेश्वर की इच्छा से ऐसा हुआ और वे एक दूसरे के प्रति कटु बन गए। बिल्कुल क्लियर समझ में आ गया, ठीक है, नेक्स्ट।
मेरे पीछे बोलिए। तेषां मैरेय दोषेणा विषमीकृत चेतसा
तेषां मैरेयदोषेण विषमीकृतचेतसाम्।
निम्लोचति रवावासीत वेणुनामिव मर्दनम।
निम्लोचति रवावासीत् वेणूनाम् इव मर्दनम्।
तेषां मैरेय दोषेणा विषमीकृत चेतसा
तेषां मैरेयदोषेण विषमीकृतचेतसाम्।
निम्लोचति रवावासीत वेणुनामिव मर्दनम।
निम्लोचति रवावासीत् वेणूनाम् इव मर्दनम्।
बोलिए बोलिए।
तेषां मैरेयदोषेण विषमीकृतचेतसाम्।
तेषां मैरेय दोषेणा विषमीकृत चेतसां
निम्लोचति रवावासीत् वेणूनाम् इव मर्दनम्।
निम्लोचति रवावासीत वेणुनाम इव मर्दनम। जिस तरह बांसों के आपसी घर्षण से विनाश होता है, उसी तरह सूर्यास्त के समय नशे के दोषों की अंतःक्रिया से उनके मन असंतुलित हो गए और उनका विनाश हो गया। मैरेय दोषेणा, मैरेय मतलब एक प्रकार की मदिरा, वही जो मदिरा पी रहे थे, मदिरा पान जन्य दोष के कारण, ठीक है। विषमीकृत चेतसाम, उन सबों की बुद्धि विनष्ट हो गई थी, विषमीकृत, विषम हो गई थी। विषमीकृत चेतसाम, जिनकी चेत, चेतसा, इनका चित्त विषमीकृत हो गया था। तुम मेरे दुश्मन हो, इसे कहते हैं विषम। और एक अद्भुत बात यह है कि चलिए अगर युद्ध होगा भी तो कम से कम कुछ तो गुटबाजी होगी, ये आपने सोचा नहीं? हजारों लाखों लोग, सब लोग, सभी लोग एक दूसरे को कैसे दुश्मन मानेंगे? कुछ तो गुटबाजी होनी चाहिए कि नहीं हो जानी? पांच लोग इधर, छह लोग इधर, आपस में झगड़ा करें। लेकिन ऐसा यहां प्रतीत हो रहा है कि सभी लोग एक दूसरे से झगड़ा सा करने लगे, या आपस में जो उनके सामने आ रहा है वही उनको दुश्मन दिख रहा है। अब कुछ समझ में आ रहा है? It's not an ordinary thing. अगर एक रॉयल रंबल हो रही है, मतलब झगड़ा हो रहा है आपस में, तो वह अब सभी लोग एक दूसरे को दुश्मन नहीं मानते, है ना। कुरुक्षेत्र के युद्ध में भी तो दो पार्टी हो गई, आपस में झगड़ा कर रहे हैं, तो सभी लोग तो एक दूसरे को दुश्मन नहीं मान रहे हैं। क्लियर? क्या भीम युधिष्ठिर महाराज को दुश्मन मान रहे हैं? नहीं मान रहे हैं। क्या भीम युधिष्ठिर महाराज को कभी भी दुश्मन माने? जितना इस प्रकार का पांडवों के बीच में प्रेम था, ऐसा ही प्रेम था यदुओं का। तो इसलिए इसको हल्की बात मत समझिए कि सभी लोग एक दूसरे को दुश्मन मानने लगे। अगर मैं ये कहूं कि भीम ने युधिष्ठिर महाराज को जान से मार दिया, आप स्वीकार करेंगे?
क्या बात कर रहे हैं? कहाँ पहले आप कहेंगे कहाँ पढ़ के आए? मैं कहूँ आपको एक महानी कहानी सुनाऊं कि आज एक, एक कहानी स्पेशल महाभारत की है कि ये भीम ने ना एक बार युधिष्ठिर महाराज से गला काट दिया। ये कथा तो हम कभी नहीं सुने, ऐसे कैसे हो सकता है? पहला चीज तो आपका रिएक्शन ये होगा कि भाई इनका ये तो सब युधिष्ठिर महाराज के अनुज थे, ये ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा इस जगत में हो सकता है, कलयुग में हो रहा है, हो ऐसा ही हो रहा है, लेकिन पांडवों के संग तो ऐसा हो ही नहीं सकता। तो उसी प्रकार से यदुओं के बीच में झगड़ा हो ही नहीं सकता है। Is it okay? तो अब इनमें विषमीकृत चेतना, उनकी चेतना विषमीकृत हो गई थी, लेकिन वास्तविक रूप से मदिरा के दोष के कारण नहीं हुआ था, वह भगवत इच्छा के कारण हुआ था। मदिरा में ऐसा दोष होता तो पहले भी दोष उपस्थित हो सकता था, पहले भी वो शराब पिए थे, ऐसा कभी उनकी विषम चेतना नहीं हुई थी। तो विषमीकृत चेतना का मतलब हुआ दुश्मन की भावना, ये मेरा दोस्त है, ये मेरा दुश्मन है, तो सब लोग दुश्मन देखने लगे थे अपने आप को, एक दूसरे को। तेषाम, और उनमें निवलोचते रवौ, सूर्यास्त होते होते, सूर्यास्त होते होते, पूरा पढ़ूंगा फिर समझाऊंगा इस पे वापस। सूर्यास्त होते होते वेणु नाम इव, जैसे परस्पर की रगड़ से बांसों में आग लग जाती है। वेणु का मतलब होता है बांस, तो जैसे वो आपस में झगड़ते हैं, कोई और आग नहीं लगाता, वो आपस में झगड़ करके ही नष्ट हो जाते हैं, उसी प्रकार से मर्दनम आसित, उनका विनाश हो गया। अब एक बहुत सुंदर बात है, सूर्य का उदाहरण क्या, सूर्य की सेटिंग है, उदाहरण नहीं दिया जा रहा, सूर्य की सेटिंग हो रही है। पूरा कार्यक्रम हो गया, सबने भोजन किया, शराब पी, यानी ये सब करते करते पूरा सुबह से उपवास होते होते अब भोजन किए अच्छे से और शराब पिए, तो वो शराब बहुत चढ़ गई और अब शाम हो रही है, शाम हो रही है, सूर्य अस्त हो रहा है। इसे क्या इंगित हो रहा है? कुछ समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाहता हूं? यस, यदुवंश का अस्त होना सूचित हो रहा है। वैसे भी पहले भी हम लोग सुन चुके हैं कि भगवान श्री कृष्ण को सूर्य से तुलना की जा रही है, भगवान अब स्थान को छोड़ना चाहते हैं, तो अब यदुवंश का भी अस्त सूचित हो रहा है। कितनी सेटिंग है, सुबह के उदित होने की बात नहीं हो रही है, भगवान कोई भी लीला करते हैं कितनी सेटिंग लेके करते हैं। और एक और बात यहाँ बिल्कुल सूचित हो रही है, कुछ समझ में आ ही रहा है बात कि शाम के समय में आप लोग कभी शाम को क्रिकेट खेले हैं? और ये कहाँ से आ गया, ये एग्जाम्पल क्यों दे रहे हैं? ये प्रश्न प्रभु जी लोगों का है। कभी ऐसा हुआ है आप लोग के संग कि शाम को क्रिकेट खेल रहे थे और कुछ ओवर रह गए, और आप लोग तो फ्लड लाइट में खेल नहीं रहे थे, तो अब वो शाम का समय हो जाता है, ना बॉल ठीक से दिखती है, ना कभी कभी बॉल खो भी जाती है, चौवा मार दिया और <laughs> बॉल ढूंढते रहो, अगले दिन सुबह आके ढूंढते हैं। आ, किसी डिवोटी संग हुआ है? लग रहा है सब लोग बचपन से ही डिवोटी थे, कभी क्रिकेट नहीं खेले। It doesn't work. Okay, so Ankit Singh Tomar हमारी बात समझ पा रहे हैं। मैं खाली ये बोल रहा हूँ कि शाम का समय, कुछ समझ पा रहे हैं शाम का समय?
लोगों के चेहरे भी ठीक से नहीं दिख रहे, वहां कौन सा लाइटिंग लगी हुई है, तो किससे झगड़ा कर रहे हैं, क्या क्या जो हाथ में आ रहा है बस उससे झगड़ा करना शुरू कर देना। कुछ समझ पा रहे हैं? सूर्य अस्त होता जा रहा है और अब रात्रि का समय है, रा-, नॉट रात्रि बट शाम का समय है, तो झगड़ा शुरू हो गया। तो मैं इसको ऐसे इस प्रकार से समझ पा रहा हूं कि काइंड ऑफ अंधकार का समय है, काइंड ऑफ अंधकार का समय है। और वह ऐसा लग रहा है, इसे कहते हैं ना वो अंधकार ने सबको अपनी आगोश पे ले लिया। ये उर्दू की काव्य हो गया थोड़ा सा, लेकिन आगोश समझते हैं, एम्ब्रेस कहते हैं आगोश मतलब। The, the darkness swallowed the whole Yadu dynasty, अगर ऐसा कहा जाए। ये शब्द का प्रयोग किया था कि गीर्णेशु अजगरे नहा, काल रूपी अजगर के द्वारा हमारा भाग्य, यदुवंश का भाग्य पूरा समाप्त हो गया है। ये बहुत अच्छी हमको बात लग रही थी, इस पर मैं फोकस कर रहा था कि किस प्रकार से जैसे जब सूर्य अस्त हो रहा था तो उसी समय सबका नाश ऐसे ही हो गया जैसे कि बांसों का आपस में घर्षण होने से नाश हो जाता है। कोई बाहर से उसके लिए नहीं होता, उस पर कोई कारण होता है। थोड़ा समझें इस बात को। बांस होते हैं सूखे, तो बांस हवा से, और वो रहते हैं झुंड में, दूर दूर नहीं रहते। किसी ने देखा है बांसों के झुंड को? You must have seen. हम कहते हैं बांसों का झुरमुट। तो बांस झुरमुट में रहते हैं, पास पास रहते हैं, फर्स्ट क्लास चल रहा है, लेकिन जब हवा आएगी तो वो आपस में घर्षण करेंगे कि नहीं करेंगे? यानी कि एक इंटरेस्टिंग बात है कि अपने से घर्षण नहीं करेंगे, घर्षण एक बाह्य स्रोत से करेंगे। हवा है ना, तीव्र हवा आएगी तो उसकी वजह से होगा, और जब घर्षण होगा तब आपस में अग्नि प्रकट हो जाएगी, क्योंकि सूखे होते हैं, और फिर अग्नि प्रकट होगी तो सारे झुरमुट को समाप्त कर देगी। तो आप समझ सकते हैं कि यह जो आपस में घर्षण हुआ यदुओं का, कि, किसकी वजह से हुआ था? वो भगवत इच्छा से हुआ था, जो कि मदिरा के एक अद्भुत प्रभाव के रूप में प्रकट हुई। आपस में वो झगड़ा किए और फिर नष्ट हो गए। तेषाम मैरेय दोषणा, उन यादवों में मैरेय दोषण यानी कि शराब के दोष के द्वारा विषमीकृत चेतसाम, उनकी चेतना विषमीकृत हो गई थी। एक बात आप लोग नोटिस कर रहे होंगे कि जब आप लोग उस श्लोकों को देख देख कर सुनते हैं तो इनके अर्थ आपको समझ में आने लग गए होते हैं। जब मैं रिवाइजन कराऊंगा या मैं पारायण कराऊंगा, कराता हूं अगर, तो आप इनके शब्दों को, इनके अर्थों को समझ में, समझ में आने लगे। Actually it's just almost like more refined Hindi. आप लोग इस बात से सहमत हैं? मतलब संस्कृत ना भी जानते हो, और मैं भी कौन संस्कृत जानता हूँ, लेकिन शब्द जो है वो शब्दों के अर्थ समझ में आने लगते हैं। एक भक्त कहते हैं हिंदी में बिंदी लगा दो तो संस्कृत बन जाएगा। <laughs> तो एग्जैक्टली विषमीकृत चेतसा, उसके माँ लगा दिया, बिंदी लग गई ना, तो हो गया संस्कृत। तो इतनी बात समझ में आ रही है, विषमीकृत चेतस, तो ये हिंदी जैसा ही है ना, तो भय मत कीजिए, सुनते जाएंगे तो आपको भाषा का ज्ञान भी हो जाएगा।
निम्लोचती, निम नीचे जाने वाले, निम्लोचती रवा रवि रवि इव आसित, जैसे एक सूर्य रवि, निम्लोचती रवि, एक मिनट, रवि प्लस आसित हो जाएगा रवा आसित था। तो जब जब सूर्य नीचे जा रहा था उसी प्रकार उस समय जैसे कि बांसों का घर्षण होता है उससे वो नष्ट हो जाते हैं, उसी प्रकार से यदुवंशों का नाश हो गया। मर्दना मतलब उनका नाश हो गया। हाँ, तात्पर्य, जब जंगल में आग की आवश्यकता होती है तो परमेश्वर की इच्छा से बांसों के आपसी घर्षण से आग लग जाती है। इस तरह यदुवंशियों का विनाश भगवान की इच्छा से आत्मविनाश की विधि से हो गया। जिस तरह मानव प्रयास से जंगल के बीच अग्नि लगने का लगने हाँ जिस तरह मानव प्रयास से जंगल के बीच अग्नि लगने की संभावना नहीं रहती, उसी तरह ब्राह्मण ब्रह्मांड में ऐसी कोई शक्ति नहीं थी जो भगवान द्वारा रक्षित यदुवंशियों का विनाश कर सकती है। ये बड़ी सुंदर बात कही है। कोई कहे कि मैं जाकर जंगल में आग लगाऊंगा तो आप उसे कहेंगे तुम पागल हो गया। क्या कोई इंसान जंगल पे आगे जाके आग लगा सकता है? नहीं लगा सकता है, लेकिन जंगलों में आग लगती है। अभी कुछ दिन पहले, मतलब कुछ महीने पहले या साल भर, मुझे टाइम नहीं याद है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में बहुत बड़ी आग लगी थी। अमेज़न के जंगल में भी लगती है, हमको पता नहीं, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में लगी तो, तो पता है। अमेरिका में भी बहुत सारे जंगलों में आग लगती है, लेकिन इंसान नहीं लगाते हैं, वह अपने आप भगवत इच्छा से ही लग जाती है। तो यही कह रहे हैं कि जैसे जंगल में आग कोई मनुष्य नहीं लगा सकता, ऐसे यदुवंश को भी कोई मनुष्य नष्ट नहीं कर सकता था। इसीलिए बोल रहे हैं वेणु नाम इव, जंगल की आग के समान वह आपस में नष्ट हो गए, यानी कि भगवान की इच्छा से ही हुआ, ये बात बोल रहे हैं। भगवान ने उनके इस तरह से विनष्ट होने की इच्छा की, अतएव उन्होंने उनके आदेश का पालन किया, जैसा कि तदनुज्ञात शब्द से सूचित होता है। तो इसलिए मैं इसको हाईलाइट किया हुआ तदनुज्ञात शब्द को। क्यों? यह तदनुज्ञात शब्द इस, इस श्लोक में नहीं है। जब मैंने इसको देखा तो मैं श्लोक को वापस चेक करने लगा। चेक कीजिए इस श्लोक में है क्या, कहाँ है इस श्लोक में तदनुज्ञात शब्द है? नहीं है ना, नहीं है, <laughs> इस श्लोक में नहीं है, पिछले श्लोक पे है। तो यहाँ पे पहले श्लोक में ही बोला गया था कि ब्राह्मणों के द्वारा अनुज्ञा प्राप्त करके, अनुज्ञा का मतलब होता है आज्ञा प्राप्त करके, या दूसरा अर्थ था कि भगवान के द्वारा आज्ञा प्राप्त करके। तो भगवान की इच्छा थी कि ये लोग शराब पी करके आपस में लड़ करके खत्म हो जाएं, इसलिए भगवान ने उनको ऐसी आज्ञा दी थी। अगर भगवान को, भगवान तो सब पता ही है, भगवान नहीं चाहते थे कि ये लोग झगड़ा करें तो भगवान आज्ञा ही नहीं देते शराब पीने की, और अगर वो आज्ञा नहीं देते तो ये लोग पीते भी नहीं, और ये पीते भी नहीं तो झगड़ा करते भी नहीं। तो ये तदनुज्ञाता शब्द से सूचित हो रहा है कि भगवान ही चाहते थे कि ये लोग नष्ट हो जाएं, नष्ट होकर के मेरे पास, मेरे धाम में वापस आ जाएं।
लास्ट जो मैं बात यहाँ पे समझ पा रहा हूँ, किसी भक्त के संग या भक्तों के संग बाह्य रूप से कुछ अनिष्ट हो रहा है तो यह नहीं सोच लेना चाहिए कि भगवान असमर्थ हैं। भगवान बाह्य लोगों में इस प्रकार की भावना बनी रहे कि अरे भक्तों का भी अनिष्ट होता है, इसलिए ऐसा ऐसी लीला करते हैं। ऐसा देख, जैसे कि आप देखिए श्रीपाद माधवेंद्र पुरीपाद, वह भी शरीर छोड़ने के समय ऐसी उनकी हालत थी कि उनको मल और मूत्र शरीर मतलब बेड पे ही त्यागना था, त्यागना पड़ रहा था। लेकिन लेकिन ऐसा क्यों हो सकता है? वो तो शुद्ध भक्त हैं। Radha Krishna की स्पॉन्टेनियस भक्ति उन्हीं के द्वारा आती है इस संप्रदाय में। तो देखिए वहाँ पे इसलिए हुआ कि ये बात सूचित हो कि ईश्वर पुरीपाद जो उनके शिष्य हैं, कैसे अपने गुरु की इस अवस्था में सेवा किए और उनकी आशीर्वाद से उन्हें भी कृष्ण प्रेम प्राप्त हुआ। नहीं तो एक शुद्ध भक्त हमेशा ही भगवान के द्वारा संरक्षित है, उसके जीवन में कठिनाई आ ही कैसे सकती है। जैसे कि आप यदुवंश के केस में देख रहे हैं कि ये संभव ही नहीं था कि यदुवंश का कोई भी नाश कर सकता, लेकिन भगवान की इच्छा थी कि वह अपनी भक्ति की, अपने भक्तों की, दोनों की महिमा को जगत के बाह्य लोगों से छुपा के रखें और साथ ही साथ अपने भक्तों को अपने भगवान के अपने धाम भी वापस ले जा सकें। ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि भगवान अपने भक्तों की रक्षा करने में असमर्थ है। ये भी शिक्षा आपको ग्रहण करनी चाहिए। ओके, और कोई प्रश्न नहीं है। So I hope you have understood this. Will stop here. मैंने वो कथा भी सुनाई थी, इसलिए मैं सोच रहा था कि आज अधिक समय नहीं लेता, यहीं पर रुकते हैं। आगे क्या होता है फिर हम लोग कल देखेंगे। श्रीमद् भागवतम की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।